Dear students, welcome to our channel Lkcti computer institute. इस क्लास में सीखेंगे एम एस वर्ड के व्यू मेन्यू के बारे में। तो व्यू पर क्लिक करते हैं। व्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देखते हैं नॉर्मल, ये आपके होते हैं पेज को शो करने के तरीके। नॉर्मल है, वेब लेआउट है, प्रिंट लेआउट है, रीडिंग लेआउट है, आउटलाइन है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि पेज हमारा किस प्रकार से शो हो रहा है। नॉर्मल पे क्लिक करते हैं, इस प्रकार से शो हो रहा है। वेब लेआउट पे क्लिक करते हैं, इस प्रकार से शो हो रहा है। नेक्स्ट प्रिंट लेआउट पे क्लिक करते हैं, इस प्रकार से पेज शो होगा मेरा। नेक्स्ट यदि रीडिंग लेआउट पे क्लिक करते हैं तो हमारा जो पेज है वो इस प्रकार से शो होगा। नेक्स्ट आउटलाइन पे क्लिक करते हैं तो पेज जो है मेरा इस प्रकार से शो हो रहा है। नेक्स्ट मैं प्रिंट लेआउट पे इसको कर लेता हूँ। Next task pane, task pane अभी आपके जो राइट साइड है उसमें आपको टास्क पेन नहीं दिखाई दे रहा होगा, लेकिन इस पर टास्क पेन पर क्लिक करते ही हमारे जो राइट हैंड है उस साइड में टास्क पेन आ जाएगा। देखिए इस प्रकार से ये अभी नहीं था, अब ये टास्क पेन पर क्लिक करते ही यहाँ पे आ गया है। यहाँ से जो ओपन पहले से बनी हुई फाइल जो भी हम खोल चुके हैं रिसेंटली वो आपकी टास्क पेन में आएंगी। इनको भी यहाँ से खोल सकते हैं। मोर, मोर पे जाएंगे तो बहुत सारी फाइल आपकी जो भी सेव होंगी वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यदि टूल बार्स पे जाते हैं तो standard tool bar, formatting tool bar, drawing tool bar, table and borders है, टास्क पेन है। जो भी हमारे रिसेंट में हाईलाइटेड हैं वही आपको शो हो रहे होंगे। जैसे ही देखिए स्टैंडर्ड टूल बार पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ से स्टैंडर्ड टूल बार गायब हो रहा है। इसको दोबारा लाना है, व्यू पे क्लिक करेंगे, टूल बार पे क्लिक करेंगे, स्टैंडर्ड टूल बार पे क्लिक करेंगे, इस प्रकार से हमारा टूल बार आ जाएगा। नेक्स्ट यदि टूल बार को ही देखते हैं तो टूल बार में सेकंड आता है फॉर्मेटिंग टूल बार, यहाँ से आपका गायब हो रहा है, इसको बोलते हैं फॉर्मेटिंग टूल बार। दोबारा इस पे जाते हैं और टूल बार्स पे जाके क्लिक करते हैं, फॉर्मेटिंग पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से अपना फॉर्मेटिंग टूल बार आ जाएगा। नेक्स्ट ड्राइंग टूल बार सबसे नीचे बॉटम में होता है जो आपको शो हो रहा है, ये ड्राइंग टूल बार अभी ये शो हो रहा है। यदि इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से हट जाएगा। देखिए इस प्रकार से ये हट चुका है। दोबारा यदि इसको ड्राइंग टूल बार को लाना है तो टूल बार्स पर जाएंगे, यहाँ से ड्राइंग टूल बार पर क्लिक कर देंगे तो आपका ड्राइंग टूल बार आ जाएगा। नेक्स्ट व्यू पर जाएंगे, यहाँ से टूल बार ये टेबल एंड बॉर्डर्स वाला जो टूल बार है ये यहाँ पे जो शो हो रहा था वो अभी गायब हो चुका है। यदि दोबारा जाते हैं इस पर टेबल्स एंड इस पर क्लिक कर देते हैं बॉर्डर पर तो ये आपका टूल बार आ जाएगा। नेक्स्ट टास्क पेन के बारे में पता चल गया, टूल बार के बारे में पता चल गया, रूलर के बारे में देखते हैं। रूलर हमारा जो ये शो हो रहा है और साइड में जो शो हो रहा है इसको हम रूलर बोलते हैं। ये हमारे डॉक्यूमेंट की चौड़ाई यानी विड्थ को सूचित करता है और ये हमारे डॉक्यूमेंट की लंबाई को सूचित करता है। ओके, ये होता है रूलर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हट जाएगा। रूलर को दोबारा लाना है तो यहाँ से जाने के बाद रूलर पे क्लिक करेंगे, ये रूलर हमारा आ जाएगा। नेक्स्ट जाते हैं डॉक्यूमेंट मैप। डॉक्यूमेंट मैप पर यदि जाएंगे तो यहाँ से आपका जो शो हो रहा है, ये जो लाइंस हमारे पेज पे लिखी हुई हैं वो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये शो करेगा डॉक्यूमेंट मैप में, मतलब किस जगह पर ये हमारी है। जैसे ही मैंने व्यू पे क्लिक किया तो व्यू यहाँ पे आ रहा है। यदि Lkcti computer पे क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पर आ रहा है। यदि इसको दोबारा लाना है तो स्क्रॉल बार से ऊपर करते हैं, नीचे आ जाएगा। नेक्स्ट व्यू पर क्लिक करते हैं, थंबनेल, थंबनेल देखते हैं। इस प्रकार से हमारा पेज शो हो रहा है, इसको बोलते हैं thumbnail. Next header and footer, header and footer इस प्रकार से जैसे कि ये आ रहा है view menu, view menu header and footer के अंतर्गत आ रहा है। अब वो यदि इसमें चेंजमेंट ये आता है, यहाँ से देख लीजिएगा, ये होता है पेज सेटअप करने के लिए, ये होता है शो हाइड डॉक्यूमेंट टेक्स्ट, जो भी आपको छुपा रखा है उसको शो करना है तो यहाँ से चूज करेंगे, यहाँ से आपको दिख जाएगा। देखिए इस प्रकार से गायब हो रहा है नीचे का, और ये जो हमारा है हाइड या शो करना है डॉक्यूमेंट टेक्स्ट, मतलब जो भी आपने लिखा है डॉक्यूमेंट पे उसको छुपाना है या दिखाना है। यहाँ से देख लीजिए जो भी है लिखा हुआ है वो यहाँ से गायब हो रहा है। एक सेकेंड यहाँ से देखिएगा, इस पर क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ से हट रहा है और दोबारा क्लिक कर रहे हैं तो आ रहा है। ये हेडर सबसे ऊपर होता है और पेज के नीचे जो होता है ये फुटर होता है। यहाँ पे भी फुटर में डाल सकते हैं जो भी आपको डालना हो। नेक्स्ट यहाँ से व्यू पे क्लिक करते हैं। व्यू पे क्लिक करने के बाद फुट नोट्स जो आता है, फुट नोट्स क्या काम होता है वो देख लीजिएगा। व्यू मेन्यू में जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ इस प्रकार से व्यू मेन्यू पर जाकर के मार्क, यानी मार्क यहाँ से चिन्हित भी कर सकते हैं, किसी को चिन्हित करना हो तो। जैसे कि इसको देखिए चिन्हित हो रहा है, व्यू पे क्लिक करते हैं, मार्कअप पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से document does not contain any comment, ठीक है, ओके। नेक्स्ट यहाँ से ये चेंजमेंट कर सकते हैं। फुल स्क्रीन यदि करनी है तो फुल स्क्रीन यहाँ से कर सकते हैं, पूरे डॉक्यूमेंट की फुल स्क्रीन आपको यहाँ से शो हो रही होगी। क्लोज फुल स्क्रीन, पूरी स्क्रीन बंद करनी है तो यहाँ से क्लिक करेंगे, यहाँ से क्लोज हो जाएगी। नेक्स्ट व्यू पर क्लिक करते हैं, यहाँ से आपका जूम, जूम करना है, कितने परसेंट करना है, पेज अभी कितना है सौ परसेंट है, पच्चीस परसेंट करना है, ओके करना है तो देखिए इस प्रकार से हो जाएगा। यदि इसी का शो जो व्यू जो दिखाई दे रहा है जूम बढ़ाना है, दो सौ परसेंट बढ़ाना है तो इस प्रकार से हो जाएगा।
तो हमारा शो हो रहा है, देख सकते हैं। व्यू पर क्लिक करते हैं, जूम, जूम हमेशा आपको हंड्रेड परसेंट ही रखना है, जिससे कि आपको पता चले हम डॉक्यूमेंट किस प्रकार से एडिट कर रहे हैं। तो क्लास यदि आपको अच्छी लगी तो क्लास को लाइक ज़रूर करें। ऐसी ही रेगुलर क्लास पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि हमारी हर आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।